PRAYAS SIKSHA MISSION में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे JUNIOR ASSISTANT CUM TYPIST की पोस्ट के बारे में, जो कि निकली है इग्नू के अंदर। इस वीडियो के अंदर हम लोग जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट के बारे में पूरी डिटेल आपको देंगे और साथ में देंगे सैलरी की कैलकुलेशन की डिटेल, जो कि किसी भी यूट्यूब चैनल पर उपलब्ध नहीं है। इग्नू के अंदर जो पोस्ट निकली है दोस्तों, वो JUNIOR ASSISTANT CUM TYPIST की पोस्ट है और ये जो पोस्ट है वो लेवल टू की पोस्ट है, जिसे उन्नीस सौ ग्रेड पे के नाम से भी जाना जाता है। जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म 22 मार्च 2023 को 10 बजे से शुरू हो चुके हैं और जो उसकी एंड डेट है वो 20 अप्रैल 2023 है। रात के ग्यारह बजकर पचास मिनट तक आप फॉर्म भर सकते हो। टोटल हमारी जो पोस्ट है दोस्तों, उनमें से जो अनरिजर्व पोस्ट है वो 83 है और अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए जो एप्लीकेशन फीस है वो एक हज़ार रुपये है और अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए जो मैक्सिमम एज लिमिट है इकतीस तीन दो हज़ार तेईस को वो सत्ताईस साल है। एससी कैटेगरी के लिए जो पोस्ट रिजर्व है वो 29 पोस्ट है और एससी कैटेगरी के कैंडिडेट को जो एप्लीकेशन फीस पे करनी पड़ेगी वो छः सौ रुपये पे करनी पड़ेगी और जो मैक्सिमम एज लिमिट है एससी कैंडिडेट के लिए वो बत्तीस साल है। इसके बाद बारी आती है एसटी की। एसटी के लिए जो टोटल पोस्ट है हमारी वो बारह है और एप्लीकेशन फीस छः सौ रुपये है और जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो बत्तीस साल है। इसके बाद बारी आती है ओबीसी की। ओबीसी के लिए जो हमारी टोटल पोस्ट है वो पचपन पोस्ट है। एप्लीकेशन फीस में कोई भी एग्जम्पशन नहीं है, यानी एक हज़ार रुपये एप्लीकेशन फीस है और जो मैक्सिमम एज है ओबीसी के लिए वो तीस साल है। इसके बाद बारी आती है ईडब्ल्यूएस की, जिसके लिए टोटल इक्कीस पोस्ट है और एप्लीकेशन फीस एक हज़ार रुपये है और जो मैक्सिमम एज है अप्लाई करने के लिए वो सत्ताईस साल है। टोटल जो पोस्ट है हमारी वो दो सौ है और वुमेन कैंडिडेट को चाहे वो किसी भी कैटेगरी से हो उसके लिए छह सौ रुपये है एप्लीकेशन फीस। इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए कैंडिडेट का बारहवीं पास होना जरूरी है और उसकी टाइपिंग स्पीड या तो इंग्लिश में चालीस वर्ड पर मिनट होनी चाहिए और या हिंदी में पैंतीस वर्ड पर मिनट होनी चाहिए कंप्यूटर के ऊपर। कैंडिडेट को एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए किन किन डॉक्यूमेंट की जरूरत होगी वो हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले कैंडिडेट को रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा और रजिस्ट्रेशन करने के लिए कैंडिडेट को जरूरत पड़ेगी मोबाइल नंबर की, ईमेल आईडी की और एक गवर्नमेंट द्वारा जारी किया गया कोई भी आईडी प्रूफ जैसे Aadhaar, PAN, passport number, ration card number या वोटर आईडी, कोई भी डॉक्यूमेंट चलेगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद में कैंडिडेट को एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना पड़ेगा। फॉर्म भरने के लिए कैंडिडेट को जरूरत पड़ेगी पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ की, वो भी स्कैन कॉपी, और ये जो कॉपी है दोस्तों वो जेपीजी फॉर्मेट में होनी चाहिए, जिसका साइज दस केबी से लेकर दो सौ केबी के बीच में होना चाहिए। अगर किसी कैंडिडेट को किसी भी डॉक्यूमेंट के साइज को एडजस्ट करने में कोई प्रॉब्लम हो रही है तो वो मुझे कमेंट करके बता सकता है, मैं उसकी जरूर हेल्प करूंगा। दूसरा जो डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी वो सिग्नेचर की पड़ेगी। सिग्नेचर का भी वो फोटो खींच के उसका साइज एडजस्ट कर सकता है। साइज जो रहेगा हमारा चार केबी से लेकर तीस केबी के बीच में रहेगा और फॉर्मेट जो रहेगा इमेज का वो जेपीजी रहेगा। तीसरा जो डॉक्यूमेंट हमारा वो टेंथ की मार्कशीट रहेगी, जिसका साइज होना चाहिए पचास केबी से लेकर तीन सौ केबी के बीच में और जेपीजी फॉर्मेट रहेगा। इसके बाद जो डॉक्यूमेंट हमारा वो ट्वेल्थ की मार्कशीट रहेगी, साइज हमारा वही रहेगा पचास केबी से लेकर तीन सौ केबी के बीच में और जेपीजी फॉर्मेट रहेगा। इसके अलावा जिस डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी वो हमारा कैटेगरी सर्टिफिकेट, यानी कि एससी, एसटी, ओबीसी EWS और PWD का सर्टिफिकेट, इसका साइज होना चाहिए 50 केबी से लेकर 300 केबी के बीच में। इसके अलावा अगर कैंडिडेट के पास कोई एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो वो उसे भी अपलोड कर सकता है, उसका भी साइज हमारा 50 केबी से लेकर 300 केबी के बीच में रहेगा। अगर किसी कैंडिडेट को ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते वक्त किसी भी प्रकार का डाउट आता है या किसी प्रकार की कोई दिक्कत आती है तो वो मुझे कमेंट करके बता सकता है, मैं उसकी ज़रूर हेल्प करूंगा। जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट के लिए पहले टायर वन का एग्जाम होगा, जिसके अंदर आपको दो घंटे के अंदर डेढ़ सौ क्वेश्चन करने होंगे और टोटल पांच हमारे सब्जेक्ट होंगे। जो कैंडिडेट टायर वन में क्वालिफाई करेगा उसको टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, यानी टायर टू के लिए बुलाया जाएगा। और टाइपिंग की जो स्पीड है दोस्तों वो मिनिमम इंग्लिश के अंदर 40 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए और या फिर हिंदी के अंदर 35 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। तो ये जो टाइपिंग टेस्ट है दोस्तों वो क्वालिफाई नेचर का है, यानी अगर कोई कैंडिडेट एक मिनट में 50 वर्ड निकाल देता है और अगर कोई कैंडिडेट एक मिनट में बयालीस वर्ड निकालता है तो दोनों को एक जैसे ही मार्क्स मिलेंगे। ज़्यादा वर्ड टाइप करने वाले को कोई वरीयता नहीं दी जाएगी, क्योंकि ये जो टेस्ट है दोस्तों वो क्वालिफाइंग नेचर का है। अब हम लोग चलते हैं सैलरी कैलकुलेशन की तरफ। सैलरी की पहली कैलकुलेशन सीट में हम लोग डिस्कस करेंगे उन कैंडिडेट की सैलरी जिनको पोस्टिंग मिलेगी दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता, चेन्नई, गाजियाबाद, बेंगलुरु, हैदराबाद, पुणे और अहमदाबाद। क्योंकि ये जो नौ सिटी है दोस्तों वह एचआरए की दृष्टि से एक्स क्लास सिटी के अंदर आती है और इन नाइन सिटी के अंदर जो ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलता है वो तेरह सौ पचास रुपये के रेट से मिलता है। इग्नू की जो जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट की जो पोस्ट है दोस्तों वो लेवल टू यानी ग्रेड पे उन्नीस सौ की पोस्ट है और ये पेमेंट वन के अंदर आती है। ग्रुप सी की ये पोस्ट होती है जिसका पेमेंट उन्नीस हज़ार नौ सौ से शुरू होता है और तिरसठ हज़ार दो सौ पे खत्म होता है। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं अर्निंग साइड की। अर्निंग साइड में आएंगे हमारे पेन अलाउंसेज। जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट पर ज्वाइन करने वाले कैंडिडेट को इनिशियल ज्वाइनिंग के टाइम पे जो बेसिक सैलरी मिलेगी वो उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये मिलेगी और ये हमारा सैलरी का सबसे पहला कंपोनेंट होगा। सैलरी का जो दूसरा कंपोनेंट हमारा वो है महंगाई भत्ता, जिसका रेट एक जनवरी दो हज़ार तेईस से अड़तीस परसेंट से बढ़कर बयालीस परसेंट हो गया बेसिक सैलरी का, जो हमारा हो जाएगा आठ हज़ार तीन सौ अट्ठावन रुपये। महंगाई भत्ता जो होता है दोस्तों वो साल में दो बार बढ़ता है और जिसकी इफेक्टिव डेट एक जनवरी और एक जुलाई होती है। भले ही महंगाई भत्ते की बढ़ने के अनाउंसमेंट सरकार द्वारा एक दो महीने लेट ही क्यों ना की जाए। इसके बाद बारी आती है हाउस रेंट अलाउंस की। हाउस रेंट अलाउंस जो होता है दोस्तों वो सैलरी में मकान के किराए के लिए दिया जाता है। अगर कोई कैंडिडेट सरकारी क्वार्टर में रहता है तो उसको सैलरी में एचआरए नहीं मिलता है। इन नाइन सिटी के अंदर जो एचआरए का रेट है वो सत्ताईस परसेंट है बेसिक सैलरी का। अगर मैं उन्नीस हज़ार नौ सौ का सत्ताईस परसेंट करता हूँ तो मेरा आएगा पाँच हज़ार तीन सौ तिहत्तर रुपये। लेकिन एचआरए के सर्कुलर के अनुसार किसी भी पोस्ट पर एक्स क्लास सिटी के अंदर चौवन सौ रुपये से कम एचआरए नहीं मिलेगा। यानी किसी भी पोस्ट पर एक्स क्लास सिटी में अगर चौवन सौ रुपये से कम एचआरए बैठता है तो जो मिनिमम एचआरए है वो मिलेगा, यानी चौवन सौ रुपये मिलेगा। इसके बाद बारी आती है ट्रांसपोर्ट अलाउंस की। एम्प्लॉय को घर से ऑफिस जाने के लिए और ऑफिस से घर आने के लिए किराए के रूप में ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलता है।
जिसका रेट लेवल वन से लेकर लेवल टू की पोस्ट के लिए इन नाइन सिटी के अंदर तेरह सौ पचास रुपये है। ट्रांसपोर्ट अलाउंस के ऊपर डीए भी मिलता है, जो भी उस टाइम पे डीए का रेट होता है, तो तेरह सौ पचास रुपये के ऊपर जो फोर्टी टू परसेंट रेट से हमारा डीए बनेगा पाँच सौ सड़सठ रुपये बनेगा। जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट पर इन नाइन सिटी में ज्वाइन करने वाले कैंडिडेट की जो ग्रोस सैलरी बनेगी वो पैंतीस हज़ार पाँच सौ पचहत्तर रुपये बनेगी। बात करते हैं डिडक्शन की। सैलरी में से जो हमारी सबसे पहले डिडक्शन होगी वो रहेगी एनपीएस की, यानी नेशनल पेंशन स्कीम की, जिसका रेट होता है दस परसेंट बेसिक प्लस डीए का, जो हमारा हो जाएगा दो हज़ार आठ सौ छब्बीस रुपये। इसके बाद बारी आती है सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम की, यानी सीजीएचएस की। सीजीएचएस जो होता है दोस्तों वो एम्प्लॉय को मेडिकल की फैसिलिटी प्रोवाइड कराने के लिए होता है। एम्प्लॉय की ज्वाइनिंग के पश्चात में एम्प्लॉय का एक सीजीएचएस का कार्ड बन जाता है, जिसे एम्प्लॉय और एम्प्लॉय के फैमिली मेंबर हॉस्पिटल में दिखाकर कैशलेस मेडिकल फैसिलिटी अवेल कर सकते हैं और इसका रेट लेवल एक से लेकर लेवल पाँच के कर्मचारियों के लिए ढाई सौ रुपये होता है। इसके बाद बारी आती है central government employ general insurance scheme की, जिसका रेट होता है तीस रुपये। हर ऑर्गेनाइजेशन अपने कर्मचारियों का इंश्योरेंस करा के रखता है और इग्नू भी अपने कर्मचारियों का इंश्योरेंस कराता है, जिसके बदले एम्प्लॉय की सैलरी से तीस रुपये कट करता है हर महीने। इसके बाद बारी आती है इनकम टैक्स की, जिसे हम लोग जीरो लेकर चल रहे हैं, क्योंकि इनकम टैक्स की न्यू रिजिम के अनुसार जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट पर जो सैलरी मिलती है वो टैक्स के दायरे से बाहर है। इसके बाद बारी आती है प्रोफेशनल टैक्स की। प्रोफेशनल टैक्स जो है दोस्तों वो ऑल ओवर इंडिया एप्लीकेबल नहीं है। भारत के केवल अठारह स्टेट के अंदर प्रोफेशनल टैक्स एप्लीकेबल है, जिसका रेट पचास रुपये से लेकर दो सौ रुपये है। और ये जो टैक्स होता है दोस्तों ये स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि ये टैक्स स्टेट गवर्नमेंट द्वारा लगाया जाता है, जिसका रेट अलग अलग स्टेट के अंदर अलग अलग है, इसीलिए हम लोग इसको जीरो लेकर चल रहे हैं। इस प्रकार जो हमारी कुल डिडक्शन बनेगी वो तीन हजार एक सौ छह रुपये बनेगी और महीने के लास्ट वर्किंग डे पर एम्प्लॉय के अकाउंट में जो सैलरी ट्रांसफर होगी वो बत्तीस हजार चार सौ उनहत्तर रुपये होगी इन नाइन सिटी के अंदर। सैलरी की दूसरी कैलकुलेशन शीट के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे जिन कैंडिडेट को पोस्टिंग मिलेगी गुड़गांव, फरीदाबाद और नोएडा के अंदर। ये जो तीन सिटी है दोस्तों वो एचआरए की दृष्टि से तो एक्स क्लास सिटी के अंदर ही आती है, लेकिन इन सिटी में जो ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलता है वो नौ सौ रुपये के रेट से मिलता है। गुड़गांव, फरीदाबाद और नोएडा में ज्वाइन करने वाले कर्मचारी की जो बेसिक सैलरी रहेगी वो उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये ही रहेगी और जो डीआरएस अलाउंस है दोस्तों उसमें भी कुछ भी चेंज नहीं होगा, वही हमारा आठ हज़ार तीन सौ अट्ठावन रुपये रहेगा फोर्टी टू परसेंट बेसिक सैलरी का। और एचआरए भी हमारा पहले जैसे ही रहेगा चौवन सौ रुपये, लेकिन ट्रांसपोर्ट अलाउंस जो है दोस्तों वो नौ सौ रुपये मिलेगा लेवल वन और लेवल टू की पोस्ट पर इन तीन सिटी के अंदर। और जो डी ऑन टी है हमारा वो भी चेंज हो जाएगा, नौ सौ रुपये के ऊपर फोर्टी टू परसेंट के जैसे तीन सौ अठहत्तर रुपये हमारा डी ऑन टी ए बनेगा। और इन तीन सिटी में ज्वाइन करने वाले कैंडिडेट की जो ग्रोस सैलरी बनेगी वो चौंतीस हज़ार नौ सौ छत्तीस रुपये बनेगी। बात करते हैं डिडक्शन की। डिडक्शन में हमारा कुछ भी चेंज नहीं होगा, डिडक्शन हमारी वही रहेगी तीन हज़ार एक सौ छः रुपये और लास्ट वर्किंग डे पे एम्प्लॉय के अकाउंट में जो सैलरी ट्रांसफर होगी इकतीस हज़ार आठ सौ तीस रुपये होगी। सैलरी की तीसरी कैलकुलेशन शीट के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे उन कैंडिडेट की सैलरी जिनको पोस्टिंग मिलेगी जयपुर, कानपुर, लखनऊ, पटना, सूरत, इंदौर, नागपुर, कोची, कोचगढ़ और कोयम्बटूर के अंदर। ये जो दस सिटी है दोस्तों वो एचआरए की दृष्टि से वाई क्लास सिटी में कवर होती है और यहाँ पर एचआरए अठारह के रेट से मिलता है और ट्रांसपोर्ट अलाउंस तेरह सौ पचास रुपए के रेट से मिलता है। इन दस सिटी में ज्वाइन करने वाले कैंडिडेट को जो बेसिक सैलरी मिलेगी वो उन्नीस हजार नौ सौ रुपये मिलेगी, यानी उसमें कुछ भी चेंज नहीं होगा और महंगाई भत्ते में भी कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। और जो एचआरए मिलेगा वो वाई क्लास सिटी का मिलेगा, यानी अठारह परसेंट मिलेगा बेसिक सैलरी का। अगर मैं बेसिक सैलरी का यानी उन्नीस हजार नौ सौ का अठारह परसेंट निकालता हूँ तो मेरा एचआरए आएगा पैंतीस सौ बयासी रुपये। लेकिन एचआरए के सर्कुलर के अनुसार वाई क्लास सिटी में किसी भी पोस्ट पर जो मिनिमम एचआरए मिलेगा वो छत्तीस सौ रुपये मिलेगा। तो इसीलिए हम लोग मिनिमम एचआरए लेकर चल रहे हैं, वही कैंडिडेट को सैलरी में मिलता है। तो हमारा एचआरए हो जाएगा छत्तीस सौ रुपये और जो इन दस सिटी के अंदर ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलेगा वो तेरह सौ पचास रुपये के रेट से मिलेगा और डी ऑन टी हमारा हो जाएगा पाँच सौ सड़सठ रुपये। तो इन दस सिटी में ज्वाइन करने वाले कैंडिडेट की जो ग्रोस सैलरी बनेगी वो तैंतीस हज़ार सात सौ पचहत्तर रुपये बनेगी। बात करते हैं डिडक्शन की। डिडक्शन हमारी वही पहले जैसे रहेगी तीन हज़ार एक सौ छः रुपये और महीने के लास्ट वर्किंग डे पे जो एम्प्लॉय के अकाउंट में सैलरी ट्रांसफर होगी तीस हज़ार छः सौ उनहत्तर रुपये होगी इन दस सिटी के अंदर। सैलरी की फोर्थ कैलकुलेशन सीट के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे एचआरए की दृष्टि से वाई क्लास सिटी में कवर होने वाली इन 82 सिटी में ज्वाइन करने वाले कर्मचारी की सैलरी कैलकुलेशन। ये जो 82 सिटी है दोस्तों वो एचआरए की दृष्टि से वाई क्लास सिटी में आती है और यहाँ पर एचआरए जो मिलता है वो अठारह परसेंट के रेट से मिलता है और जो ट्रांसपोर्ट अलाउंस हमारा वो नौ सौ रुपये के रेट से मिलता है। इन 82 सिटी में ज्वाइन करने वाले कैंडिडेट की जो बेसिक सैलरी रहेगी, महंगाई भत्ता रहेगा और एचआरए रहेगा वो हमारा पहले जैसा ही रहेगा। लेकिन इन 82 सिटी में ज्वाइन करने वाले कैंडिडेट को जो ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलता है वो नौ सौ रुपये के रेट से मिलता है और डी ऑन टी हमारा हो जाएगा फोर्टी टू परसेंट के रेट से तीन सौ अठहत्तर रुपये। इन एटी टू सिटी में ज्वाइन करने वाले कैंडिडेट की जो ग्रोस सैलरी बनेगी वो तैंतीस हज़ार एक सौ छत्तीस रुपये बनेगी और डिडक्शन साइड में हमारा कुछ भी चेंज नहीं होगा। डिडक्शन हमारी वही रहेगी तीन हज़ार एक सौ छः रुपये और जो अकाउंट के अंदर सैलरी ट्रांसफर होगी तीस हज़ार तीस रुपये होगी इन एटी टू सिटी के अंदर। सैलरी की पांचवीं यानी आखिरी कैलकुलेशन सीट के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे बाकी बची लोकेशन की। अभी तक पिछली चार कैलकुलेशन सीट के अंदर हम लोग एक सौ चार लोकेशन की सैलरी कैलकुलेशन देख चुके हैं। इसके अलावा जो भी लोकेशन बच गई वो एचआरए की दृष्टि से जेड क्लास सिटी में कवर होती है और इन लोकेशन में ज्वाइन करने वाले कैंडिडेट को जो एचआरए मिलता है वो नौ परसेंट के रेट से मिलता है और ट्रांसपोर्ट अलाउंस नौ सौ रुपये के रेट से मिलता है। एचआरए की दृष्टि से जेड क्लास कैटेगरी में आने वाली लोकेशन में ज्वाइन करने वाले कैंडिडेट को जो बेसिक सैलरी मिलेगी वो उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये मिलेगी, यानी बेसिक सैलरी में कुछ भी चेंज नहीं होगा और महंगाई भत्ते में भी कुछ भी चेंज नहीं होगा। लेकिन जेड क्लास लोकेशन में जो एचआरए मिलता है वो नौ परसेंट मिलता है बेसिक सैलरी का। अगर मैं उन्नीस हज़ार नौ सौ का नौ परसेंट करूंगा तो मेरा आएगा सत्रह सौ इक्यानवे। लेकिन एचआरए के सर्कुलर के अनुसार जेड क्लास लोकेशन में जो मिनिमम एचआरए मिलेगा किसी भी पोस्ट पर वो अठारह सौ रुपये मिलेगा, इसीलिए हम लोग अठारह सौ रुपये एचआरए लेके चलेंगे। और जो हमारा ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलेगा इन लोकेशन के अंदर वो नौ सौ रुपये मिलेगा और D on T A forty two percent के रेट से मिलेगा तीन सौ अठहत्तर रुपये। और जेड क्लास लोकेशन में ज्वाइन करने वाले कैंडिडेट की जो ग्रोस सैलरी बनेगी इकतीस हज़ार तीन सौ छत्तीस रुपये बनेगी। बात करते हैं डिडक्शन की। डिडक्शन में हमारा कुछ भी चेंज नहीं होगा, तीन हज़ार एक सौ छः रुपये डिडक्शन होगी और अकाउंट के अंदर जो सैलरी ट्रांसफर होगी अट्ठाईस हज़ार दो सौ तीस रुपये होगी। ये जो सैलरी कैलकुलेशन है दोस्तों ये जून दो हज़ार तेईस तक एप्लीकेबल होगी।
1 जुलाई 2023 से डीएनएस अलाउंस के रेट में यानी महंगाई भत्ते के रेट में फिर से चेंज हो जाएगा और हमारी सैलरी कैलकुलेशन भी चेंज हो जाएगी। तो ये था दोस्तों हमारा इग्नू के अंदर जूनियर असिस्टेंट की जो पोस्ट निकली है उसकी जानकारी और उसकी सैलरी की जानकारी देने का एक छोटा सा प्रयास। आशा करता हूँ आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। जय हिंद, जय भारत।